नमस्कार दोस्तों मैं रूप मतिवर थे बोपाल से और आपका स्वागत है मेरे चैनल रूपा ग्रीन गार्डन में उमिद करती हूँ कि आप सब भी स्वस्त होंगे और अच्छे होंगे जो लोग मेरा वीडियो पहली वार देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर और साथी साथ बेल आइकन को भी दबा दे ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप लोग देख सको तो दोस्तों आज मैं बात करूँगी कि स्विट पटोटो की वाइन को किस प्रकाल लगाया जाता है स्विट पटोटो याने शकरकंदी हमारी देशी भासा में बोलते हैं त और कुछ स्विट पटोटो की मैं हारवेस्टिंग भी करूँगी तो चलिए दोस्तों तो ये देखिए ये स्वीट प्टोटो की वाइन है ये देखिए और ये बहुत दूर दूर तक फैल जाती है ये ये जमीर में एकदम बिश जाती है और ये मैंने ग्रोब एग में लगाया है चावल की जो बेग आते हैं उसमें लगाया है और यहीं हमारे बेगन भी लगे कि देखिए छोटे-छोटे से कंटेनर में कितने सारे बेगन लगे हुए है यह देखिए हर एक प्लांट में यह छोटे से कट्टी में लगा है तेल की पांच लिटर की इसमें भी देखिए कितना बड़ा बेगन लगा हुआ और सभी में लगे हुए है यह देखिए और सभी प्लांटों में लगा है और एक बार मैंने इसकी हार्वेस्टिंग कर दिये हैं तोड़ी लिये हैं और भिंडी भी तोड़ी लिये मैंने ये देखो फिर से आ गए हैं ये इतने सारे फार एक प्लांट में देखिए कितने बेगन बने हुए हैं ये लंबे वाले काले बेगन है और हरे बाले भी है ये देखी गुच्छों में आये हुए हैं ये एक ही प्लांट में देखी कितने आये हुए हैं ये अभी भी छोटे भी हैं बड़े भी हैं और इस तरफ में ये बड़े काले वाले हैं ये गोल वाले जिसका भरता बनता है यहीं पर हमारी भिंडी भी लगी हुई है तो आप लोग थोड़ा सा देख लीजिए यह मैं आप लोगों की शाथ में शेयर कर रही हूँ हमको बहुत खुशी मिलेगी अगर आप लोग हमारी जो गार्डनिंगे हम थोड़ा सा मेहनत करते हैं तो थोड़ी सी मेहनत को सहरा आते हैं और हमारी थोड़ी सी मेहनत रंग लाई है तो मैं बात कर रही थी कि स्वीट पटेटो को आप किस प्रकार लगाएंगे तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा फैल जाती है और ये देखिए यहां तो इतनी सारी फैली हुई है ये देखिए बहुत दूर दूर तक फैल जाती है इसकी वाइन और आप अगर एक बार अपने गार्डन में एड़ कर लोगे तो ये सालो साल आपके गार्डन में बनी रहेगी और क्यूंकि इसकी कटिंग से बहुत ही अच्छे से ग्रो होता है और इसके जो कंद आते हैं उससे भी आप ग्रो कर सकते हैं तो cutting से बहुत ये आसानी से ग्रोफ हो जाती है जिसे कोलेस की cutting आसानी से लग जाती है उसी प्रकार लगती है और ये मैंने एक सिमेंट की टनकी है उसमें मिट्टे डाल के लगा दिये तो ये इतनी सारी फैल गई है और ये दो तरह के आती है एक लाल कलर की आती है और एक ये सफेद कलर की आती है जो सफेद कलर की आती है वो देसी वाली होती है और बहुत ही खाने में अच्छी लगती है और एक जो आती है वो खाने में टेस्ट थोड़ा अच्छा नहीं आता है और ये जो देसी वाली है इस आप इतनी एक इस प्रकार कहीं से भी आप तोड़ के इसके जो刀 कि लगा-हते तो आप अगर इस प्रकार एक कटिंग ऐसे लगाओगे तो एक दो ही कंद आएंगे इसके अंदर और अगर आप राउंड शेप में करोगे तो उसमें बहुती अच्छे से और जादा क्योंकि जितनी भी ये जो पत्ती निकल लई है हर एक नौड में एक कंद बनेगा हर एक नौड में कंद बनेगा तो मैं बताओं कि किस प्रकार आपको करना है ये देखिए आप इस प्रकार राउंड बना लीजिए जो डंडी है उसको गुमा गुमा के और पत्ते को उपर रखिएगा और इसका जो मुह होता है जो सिरा होता है यहां से उसको उपर रखिएगा ये जो एक सिरा बना हुआ है हमारा जहां से ग्रोथ बढ़ती है वहाँ पर वो वाले मुख को उपर रखिए बाकी पूरा राउंड कर लीजे और सारी पत्तियों को उपर करके और इस प्रकार इसको पकड़ के नीचे गड़ा दोगे तो जितनी भी ये पत्तियां दिख रही ह कहीं भी लगा लो बहुत ही आसानी से चल जाती है और इसकी दो किसमें होती है तो आप इस प्रकार पकड़ के और जो ये जो नोड़ी वाला एरिया है ये आप पूरा मिट्टी में गार दीजे शिरिफ ये पत्ते पत्ते उपर रखिएगा तो मैं आपको इसमें गड़ा के बताऊंगे ये मिट्टी के अंदर इसको गड़ा दीजे पूरी तरीके से तो मैंने जित्ता भी नोड़ी एरिया था सारा मिट्टी में दवा दिया है और शिरिफ ये जो छोर है यहां से जो ग्रोथ निकलेगी वो एरिया उपर रखा है और बागी पत्तियां सारी उपर है और बागी पूरा नोड़ी एरिया मेंने गड़ा दिया तो इससे हमारे बहुत सारे कन बनेंगे तो इस प्रकार आप ये गड़ा के और फिर इसमें पानी डाल दीजे इस प्रकार आपकी वाइन बहुत जल्दी बढ़ जाएगी और बहुत सारी फैल जाएगी और फिर में क कुछ हार्वेस्टिंग भी करके बताऊंगी तो दोस्तों ये गर्मी के मौसम में बहुत ही अच्छे से सर्वाइब होता है और ठन की दिनों में ये डॉर्मेंसी पिरियड में चला जाता है तो गर्मी की सीजर में इसकी ग्रोइंग बहुत अच्छी रहती है पानी इसमें डे मुर्जा जाएगी मुर्जा जाती है इसलिए इसको तीज धूप में गर्मी की में नहीं रखते हैं और फटीलाजर की अगर में बात करूं तो इसको जब मिट्टी बनाते हैं उस समय ये गोवर खाद आप अच्छे से डाल दीजिए मिट्टी बनाते समय तो ये बहुत इसलिए सकते हैं और दोस्तो ये जो देशी वाला है यह मेरे पास देशी प्तियाँ होती है सुदनर होती है और वह सजावट के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है और और यह मेरे पास देशी वाला है और यह बहुत आसँनी से चल जाता है। मिश्क कंद बहुत ही मीठे लगते हैं। बहुत सारे डीसेस भी बन जाती है इसकी और यह मेरे ग्रोव एग में लगे हुए हैं । है यह जो ग्रोब एक है उसकी पूरी मिर्टी हम निकाल लेंगे उसके बाद ही इसमें से कंद निकलेगा मैं बताती हूं आप लोगों को तो यह देखिए यह नीचे तक के जड़े कितनी फैल गई है इसमें यह ग्रोब एक मैं और इसमें मैंने मिर्ची भी लगा दी थी तो म तो यह देखिए दोस्तों इसमें से यह अभी काफी मेंचर नहीं हुआ है यह करीबन अगर हम चार मेने पांच मेने में निकालेंगे तो बहुत बड़े-बड़े बन जाएंगे यह जल्दी निकाल लिये हैं यह वाला प्लांट यह पीछे लगाया था यह देखिए यह चोट यह बहुत बड़ा वाला है इसको मैं तोड़े लेती हूं यह देखिए यह देखिए यह बहुत ही छोटे-छोटे बने हुए हैं अभी ज्यादा बड़े नहीं हुए हैं और जो मैंने टनकी में से लगाया थे हुए वहां से मेंने बहुत बड़े-बड़े तोड़े हैं तो यह देखिए हैं आपको दिखाने के लिए कि यह देखिए यह वही ऑइन है स्वीट पटोटो की और मैंने पहले भी सुबह तोड़े हैं वो भी मैं आपको बताती हूँ और दोस्तों ये देखिए ये इसमें से कितना बड़ा तोड़ा है मैंने ये धोड चुकी हूँ मैं इसको क्योंकि ये टंकी का एरिया बहुत ही बड़ा है इसलिए इसमें इतना बहुत बड़ा हो रहा और ये देखिए फट भी गया है ये इतना ज़्यादा बड़ा हो गया कि फट गया है ये मैंने सुबह तोड़ा है इसको और भी तोड़े हैं मैंने ये देखिए ये मैंने सुबह निकाले थे और ये देखिए कहने का मतलब ये है कि अगर हम बड़ा कंटेनर रखेंगे तो बहुत बड़ा बड़ा भी साइज हो जाता है और ये छोटे कंटेनर में थे और ये मैंने अभी निकाल के बताए हैं कि किस प्रकार लगते हैं ये तो ये देखिए ये हमारी आज की लीग ये सुबह तोड़े हैं ये मेरे धुल चुके हैं पर अगर हम घर में लगा लें तो हमारे खाने के लिए बहुत ही अच्छा हो जाएगा एक डिश बन जाएगी तो दोस्तों वीडियो में बस इतना ही अगर आप लोगों को मेरा भीडियो अच्छा लगे तो मेरे वी सब्सक्राइब करना दोस्तों कमेंट्स करना ना भूलिएगा धन्यवाद कैसी लगी आपको वीडियो जरूर बताना